नमस्कार, hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, HP LT TET, LT commission और PGT hindi commission की ये जो हमारी प्रश्नोत्तरी की सीरीज चली है, इसका आज दसवां पार्ट हम आपके बीच में लेके आए हैं। और सबसे पहले मैं आप सब लोगों से माफ़ी चाहूँगा कि पिछले तीन चार दिनों से काफ़ी व्यस्त होने के चलते मैं आपके लिए इस सीरीज़ को कंटिन्यूसली नहीं कर पाया था, लेकिन अब एक बार फिर से हमने इसका जो दसवां पार्ट है देखिए आपके बीच में लाया है और बहुत जल्द आपको इसके आगे के पार्ट्स भी मिलते रहेंगे। तो जिन भी लोगों ने मैसेज किया था कि सर कब टेंथ पार्ट आ रहा है, तो मैं समझता हूं कि उनका जो इंतज़ार है वो आज ख़त्म हो गया है। और आज के इस भाग में हमने इसमें अगले जो बीस पच्चीस क्वेश्चन हैं वो रखे हैं और आज इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं मुख्य रूप से जो आपका ये उपन्यास वाला पोर्शन है। देखिए, क्योंकि उपन्यास से आप देखते हैं बहुत सारे प्रश्न बनते हैं और बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि सीधा सा प्रश्न रहता है कि कौन सा उपन्यास किसका है। तो चलिए देखते हैं किस तरीके के प्रश्न आज के इस लेक्चर में हमने रखे हुए हैं। तो सबसे पहले हमारी स्क्रीन पर देखिए यहाँ पर क्वेश्चन है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी का प्रथम उपन्यास किसे माना है? तो हम सब लोग जानते हैं उपन्यासों के बारे में अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग माने। तो शुक्ल ने परीक्षा गुरु को हिंदी का पहला उपन्यास माना है। जबकि जो भाग्यवती उपन्यास है देखिए इसको कहा था विजय शंकर मल्ल ने और परीक्षा गुरु रामचंद्र शुक्ल ने माना। देवरानी जेठानी की कहानी गोपाल राय ने माना इसे हिंदी का पहला उपन्यास। और पूर्ण प्रकाश और चंद्रप्रभा, यहाँ पर थोड़ी सी इसकी गलत हो गई है वर्तनी, देखना इसको ठीक करना है आपने। ये रामविलास शर्मा ने माना था कि पूर्ण प्रकाश और चंद्रप्रभा किसके हैं, ये भारतेंदु के उपन्यास हैं और इनको इन्होंने पहला उपन्यास माना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, कृष्णा किस उपन्यास का उर्दू शीर्षक है? तो प्रेमचंद के ये उपन्यास हैं देखिए, इनमें से कृष्णा जो है ये गबन उपन्यास का नाम है। यहाँ से हमेशा प्रश्न पूछा जाता है कि प्रेमचंद ने पहले उर्दू में लिखे थे और बाद में उसका हिंदी रूपांतरण किया था। रंगभूमि चौगाने हस्ती के नाम से है, सेवा सदन बाजारे हुस्न है, वरदान जलवा ए इसार एंड गबन कृष्णा। तो ये जितने भी इनके उपन्यास हैं देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है देखना। यहाँ पर आपको याद रख लेना है इनके अन्य जो उर्दू के नाम हैं वो क्या हैं। प्रकाशन वर्ष भी इनके साथ में लिखे हुए हैं, क्योंकि कई बार ये भी पूछा जाता है यहाँ से कि प्रेमचंद के उपन्यासों का प्रकाशन वर्ष क्या है। और साथ ही साथ आपको याद रख लेना है कि प्रेमचंद जो है ये आदर्शोन्मुख यथार्थवादी उपन्यासकार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है देखिए, सौ अजान एक सुजान किसका उपन्यास है? डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। तो यह है बालकृष्ण भट्ट का। बालकृष्ण भट्ट के और भी उपन्यास हैं देखिए, इसके अलावा यहाँ पर लिखा है सौ अजान एक सुजान सन उन्नीस अठारह सौ बयानवे में लिखा गया हिंदी का प्रथम चरित्र प्रधान उपन्यास है। ठीक है, इसके अलावा बालकृष्ण भट्ट ने नूतन ब्रह्मचारी और रहस्य कथा नामक उपन्यासों की भी रचना की है। तो ये आपने याद रख लेना है कि एक अजान और सौ सुजान, सौ अजान एक सुजान के अलावा इसने और भी क्या लिखे हैं, उपन्यास लिखे हैं, तो इनको आप थोड़ा सा याद रख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सी उपन्यास विधा की रचना नहीं है? तो विधाओं की जानकारी भी होना बहुत जरूरी है। तो यहाँ पर जो उपन्यास विधा नहीं थी ये थी चाबुक। चाबुक सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के निबंध का नाम है और इसका रचना वर्ष उन्नीस सौ उनचास था।
निराला जी शुक्ल युगीन निबंधकारों में से एक माने जाते हैं। तो ये बात भी ध्यान देने वाली बात है देखना कि जो भी आपके निबंधकार रहे हैं वो किस युग में रहे हैं। बाकी इसके जो उपन्यास है देखिए, अप्सरा, अलका, निरुपमा, प्रभावती, काले कारनामे, चोटी की पकड़ इत्यादि, ये सारे क्या हैं, निराला के उपन्यास हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, वैशाली की नगरवधु किसकी रचना है? तो ये हम सब लोग जानते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण उपन्यास है देखिए आचार्य चतुर्सेन शास्त्री का, याद रखिए इसको, बहुत ही जरूरी ये प्रश्न है देखना, चतुर्सेन शास्त्री के जरूर प्रश्न पूछे जाते हैं यहाँ से। शास्त्री के अन्य उपन्यास जो हैं वो है व्यम क्षमा, आलमगीर, रक्त की प्यास, अमर अभिलाषा, हृदय की परख और आत्मदाह। इसके अलावा इसके और भी उपन्यास हैं जो प्रेमचंद युग में भी आते हैं और कुछ प्रेमचंदोत्तर युगीन हैं, उनको भी आप साथ साथ में देखते रहेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि आचार्य चतुर्सेन शास्त्री के उपन्यासों से ज़रूर प्रश्न पूछा जाता है। नेक्स्ट है यहाँ पर कौन सा उपन्यासकार मनोविश्लेषणवादी नहीं है? तो ये थे विष्णु प्रभाकर। तो हम सब लोग जानते हैं देखना कि जो विष्णु प्रभाकर हैं ये मानवतावादी उपन्यासकार रहे हैं, जबकि मनोविश्लेषणवादी उपन्यासकारों में तीन चार नाम जो है बहुत महत्वपूर्ण है, अज्ञेय, जैनेन्द्र, इलाचंद्र जोशी और देवराज। ये जो नाम है देखना, इन चारों को ही आप ध्यान रख लेंगे तो आपका काम जो है यहाँ पर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका, असंगत युगम आपको बताना है कि इनमें से कौन सा गलत है। तो सन्यासी, पहले तो आपने ये देख लेना है कि इसकी जो वर्तनी है वो किस तरीके से है। मुक्तिबोध का जो मुक्तिबोध जो उपन्यास रहा वो किसका था? यहाँ पर सन्यासी जो है इलाचंद्र जोशी का मनोवैज्ञानिक उपन्यास है देखिए, इसका रचना वर्ष जो है वो 1940 है। बाकी जितने भी यहाँ पर विकल्प थे वो बिल्कुल सही थे। सन्यासी की वर्तनी आप एक बार देख लीजिए, इस तरीके से लिखा जाता है देखना, ऊपर अनुसार भी लगेगा और आधा नाम भी आपका बीच में आ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आज का अगला प्रश्न है देखिए, निम्नलिखित में से किस उपन्यास पर साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त नहीं हुआ है? तो यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण ये सारे के सारे उपन्यास हैं देखिए, इनमें से जो झूठा सच है इस पर साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त नहीं हुआ था। और झूठा सच उपन्यास किसका है? ये यशपाल का उपन्यास है और देश विभाजन पर आधारित ये उपन्यास माना जाता है। और ये बहुत बार पूछा गया एग्जाम में देखना कि देश विभाजन पर आधारित उपन्यास कौन सा है। जबकि अगर हम बात करें यशपाल को किस उपन्यास पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था, तो ये था मेरी तेरी उसकी बात, जो 1976 में इनको इस उपन्यास पर साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ था। तो जितने भी आपको जो पुरस्कार से सम्मानित रचनाएं हैं उनको जरूर याद रख लेना है। सर्वप्रथम आंचलिक शब्द का प्रयोग करने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा देखिए, यह है फणीश्वरनाथ रेणु। हम सब लोग जानते हैं कि फणीश्वरनाथ रेणु ने क्या किया है, इन्होंने आंचलिक उपन्यास की शुरुआत की थी और हिंदी में उपन्यास के संदर्भ में आंचलिक शब्द का पहला प्रयोग भी इन्होंने ही किया था। और किस उपन्यास की भूमिका में कहा था इन्होंने इसको जो आपका आंचलिक, तो ये था मैला आंचल। तो मैला आंचल का प्रकाशन वर्ष क्या है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और बार बार इसको पूछा जाता है। यहाँ पर अगला प्रश्न है देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा प्रगतिवादी उपन्यासकार नहीं है? तो उपन्यासकारों की पहचान करनी आपको आनी चाहिए। तो हजारी प्रसाद द्विवेदी यहाँ पर क्या थे आपके प्रगतिवादी उपन्यासकारों की श्रेणी में नहीं आते हैं, ये जो है आपका ऐतिहासिक उपन्यासकारों की श्रेणी में आते हैं। तीन चार ही इन्होंने आपके उपन्यास लिखे, अनामदास का पोथा, पुनर्नवा, चारु चंद्रलेख वगैरह वगैरह, बाणभट्ट की आत्मकथा, उनको आपने ध्यान में रख लेना है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर लिखा है कौन सा उपन्यास भीष्म साहनी का नहीं है। तो भीष्म साहनी के बहुत सारे उपन्यास हैं देखना, इन्होंने कहानी विधा में भी लिखा, नाटक विधा में भी लिखा है, लेकिन यहाँ पर जो इनका उपन्यास नहीं था वो था करवट। तो करवट जो उपन्यास है ये है अमृतलाल नागर का, और इसका जो रचना वर्ष है देखिए ये 1985 है। अमृतलाल नागर के उपन्यास आप देखते हैं हर एक परीक्षा में ज़रूर पूछे जाते हैं, चाहे इनका आपका खंजन नयन हो, चाहे मानस का हंस हो, उनको बहुत बार पूछा जाता है, उनको भी आपने ध्यान में रख लेना है। हालांकि उसको लेकर के हमने पहले क्वेश्चन रखे भी थे, तो उनको आप एक बार जरूर देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से झूठा सच से रखा गया है कि इसका दूसरा भाग कब प्रकाशित हुआ था। तो यहाँ पर आपको सिंपली याद रख लेना है कि 1960 में इसका दूसरा भाग आया और प्रथम भाग जो है इसका 1960 में हुआ था। और झूठा सच उपन्यास में क्या चीज़ वर्णित है देखिए, 1942 से लेकर के उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी तक भारत के जो राष्ट्रीय एवं सामाजिक जीवन का चित्रण हुआ है। इसके दो भाग हैं, पहले भाग का नाम था वतन और देश जो उन्नीस सौ अट्ठावन में प्रकाशित हुआ, और दूसरा भाग 1960 में प्रकाशित हुआ देश का भविष्य नाम से। तो ये भी आप यहाँ पर ध्यान रख लीजिए झूठा सच उपन्यास के बारे में। अगला प्रश्न आता है, समर शेष है वह अपवित्र आख्यान के रचनाकार कौन है? तो बहुत ही महत्वपूर्ण है ये दोनों ही रचनाएं देखना, समर शेष है और अपवित्र आख्यान। इसके जो रचयिता हैं ये है अब्दुल बिस्मिल्ला। अब्दुल बिस्मिल्ला ने भी कहानी भी लिखी है इन्होंने देखना, और उपन्यास के क्षेत्र में भी ये आपके प्रगतिवादी उपन्यासकारों की श्रेणी में आते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण नाम है अपवित्र आख्यान के रचयिता अब्दुल बिस्मिल्ला। और इनकी अतिथि देवो भव और रैन बसेरा जो कहानियां हैं वो बड़ी इंपॉर्टेंट है देखना, उसको भी आप याद रखिए। कभी न छोड़ें खेत उपन्यास किसका है? तो यहाँ पर ये जो उपन्यास है देखिए कभी न छोड़ें खेत, ये है आपका जो जगदीश चंद्र रहे हैं। ये एक दलित उपन्यासकार भी माने जाते हैं और साथ ही साथ इन्हें प्रगतिवादी उपन्यासकार की श्रेणी में भी रखा जाता है। अगर हम बात करें कि इनका जो प्रसिद्ध रचना है या प्रसिद्ध उपन्यास कौन सा है, तो वो है धरती धन ना अपना। बहुत ही महत्वपूर्ण उपन्यास है ये वाला देखना। एंड इसके जो प्रसिद्ध पात्र हैं काली ज्ञानो, उनको भी आप याद रखिए क्योंकि वो भी कई बार पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिहर्सल उपन्यास के रचनाकार कौन हैं? तो सीधे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं देखना आपको, और ऐसे ही प्रश्न आपको एग्जाम में रहते भी हैं। तो रिहर्सल जो उपन्यास था देखिए ये है हिमांशु श्रीवास्तव जी का। और ये जो हिमांशु श्रीवास्तव हैं ये भी एक आंचलिक उपन्यासकारों की श्रेणी में आते हैं। इसके अलावा इन्होंने और बहुत सारे अपने उपन्यासों की रचना की है, तो एक बार आप उनको भी ज़रूर देखिए। लेकिन इनका जो ये रिहर्सल उपन्यास रहा ये 1978 ईस्वी में इसकी रचना इन्होंने की थी।
तो ध्यान रख लेना आपको हिमांशु श्रीवास्तव से। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा आंचलिक उपन्यासकार नहीं है? तो आंचलिक उपन्यासों से बहुत सारे प्रश्न यहाँ पर बनते हैं और वो रखे भी गए हैं। तो इसमें से जो रामेश्वर शुक्ल अंचल हैं, देखिए ये क्या हैं, ये आपके प्रगतिवादी चेतना के उपन्यासकार हैं, ना कि आंचलिक उपन्यासकार रहे हैं। इसके अलावा और कौन-कौन से आंचलिक उपन्यासकार हैं ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। आंचलिक उपन्यासों में बहुत ज़्यादा भरमार है देखना हिंदी साहित्य में, तो एक बार आप जो है ज़रूर ये टाइप करके भेजिए मुझे कि कौन-कौन है आंचलिक उपन्यासकार। अगला प्रश्न आता है, सही जोड़ा कौन सा नहीं है? तो असंगत युगम आपको यहाँ पर बताना है कि कौन सा है। अंधेरे बंद कमरे किसका था? तो ये आप सब लोग जानते हैं मोहन राकेश का है। लेकिन रहन पर रघु ये जो उपन्यास है ये किसका था? ये काशीनाथ सिंह का है। ये ध्यान रख लेना आपको, है ना, बहुत ही महत्वपूर्ण है ये। और इस पर इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला है और इसका रचना वर्ष था 2008। और रहन पर रघु पर साहित्य अकादमी पुरस्कार कब मिला था इसको आप जरूर देखिए, काशीनाथ सिंह की ये रचना रहेगी। सात आसमान उपन्यास किसका है? प्रदीप सौरभ है, असगर वजाहत है, दूधनाथ सिंह है और गिरीश अस्थाना है। तो ये जो है असगर वजाहत का उपन्यास है। और असगर वजाहत क्यों इन दिनों जो है वो फेमस हैं या इनको कौन सा पुरस्कार अभी मिला है, तो इसको भी आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। असगर वजाहत के इस उपन्यास में जो इनका सात आसमान उपन्यास है देखना, नवाब सामंतों की का जो जीवन चित्रण इसमें किया गया है, ये भी आप यहाँ पर ध्यान में रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, चितकोबरा उपन्यास किसका है? तो महिला लेखिकाओं से भी प्रश्न आपको जरूर पूछा जाता है और यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं कि कौन सा उपन्यास किसका है। तो चितकोबरा जो उपन्यास है ये है मृदुला गर्ग जी का। मृदुला गर्ग ने चितकोबरा के अलावा कुछ अन्य उपन्यास भी लिखे, जैसे उसके हिस्से की धूप, वंशज, अनित्य, मैं और मैं, कठगुलाब और मिलजुल मन। और मिलजुल मन पर जो है इनको क्या मिला था? मृदुला गर्ग को साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ है मिलजुल मन नामक उपन्यास पर। अगला प्रश्न आता है यहाँ पर, सर्वप्रथम साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त करने वाली महिला लेखिका कौन है? तो इसका जो सही आंसर होना चाहिए देखिए ये है कृष्णा सोबती। अगर आपको लगता है कि इन प्रश्नों में कुछ गलत हो रहा है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। कृष्णा सोबती को 1980 में जिंदगी नामा उपन्यास पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला, जबकि अलका सरावगी को 2001 में कलिकथा बाय बाईपास उपन्यास पर मिला था। मृदुला गर्ग अभी मैंने बता दिया आपको मिलजुल मन पर 2013 में मिला, जबकि नासिरा शर्मा को 2016 में पारिजात उपन्यास पर साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ है। तो अब तक कितनी महिला लेखिकाओं को साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ है ये भी आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ऐसा प्रश्न भी आपको पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिकतर चिंतक किस उपन्यास को हिंदी का पहला दलित उपन्यास मानते हैं? तो ये है छप्पर उपन्यास, देखिए, जिसके रचनाकार हैं जयप्रकाश कर्दम। तो जयप्रकाश कर्दम ने छप्पर शीर्षक से जो उपन्यास लिखा था उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में। अधिकतर विद्वानों ने इसे ही हिंदी का पहला उपन्यास माना है जो दलित उपन्यास है। तो दलित लेखक लेखकों से आपको जरूर प्रश्न पूछे जाते हैं, चाहे वो आत्मकथा हो चाहे आपके उपन्यास हो। ये दो विधाएं ऐसी हैं जिनसे अक्सर आपको प्रश्न जो है वो पूछा जाता रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, देखिए मृणाल हजारी प्रसाद द्विवेदी के किस उपन्यास की पात्र है? तो यहाँ पर ध्यान रखना है हजारी प्रसाद द्विवेदी पूछा गया है तो इसलिए पुनर्नवा होगा। हालांकि मृणाल जो है ये त्यागपत्र उपन्यास से देखना जैनेन्द्र का, इसके भी एक प्रमुख पात्र रही है। बाकी जो भी यहाँ पर अन्य जो हजारी प्रसाद द्विवेदी के उपन्यास हैं उनके प्रमुख प्रमुख जो पात्र हैं वो यहाँ पर रखे गए हैं, तो इनको आप पॉज करके देख भी सकते हैं। तो वीडियो को आप पॉज करके स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो स्क्रीनशॉट भी इसका ले सकते हैं और इन पात्रों को आप याद रख सकते हैं क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण ये पात्र हैं और यहाँ से एक प्रश्न आपको जरूर आता है देखना जो प्रमुख उपन्यास है उनके पात्रों से। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देहाती दुनिया नामक उपन्यास से रखा है कि इसमें कौन सा गांव है जिसको आधार माना गया है या केंद्र बनाया गया है, तो यह रामशहर, याद रख लेना है। रामशहर गांव में क्या है, देहाती दुनिया जो शिवपूजन सहाय का उपन्यास रहा। शिवपालगंज राग दरबारी की कथा है एंड गंगौली गांव में आधा गांव, ठीक है। और मेरीगंज जो है ये मैला आंचल के लिए कथा का आधार है। तो इस तरीके से आपको आंचलिक उपन्यासों में किस गांव का वर्णन है इस चीज़ का भी ज़रूर ध्यान रख लेना है क्योंकि ऐसा प्रश्न जो है आंचलिक उपन्यासों से ज़रूर बनता है। राजेंद्र यादव ने किसके साथ मिलकर एक इंच मुस्कान उपन्यास की रचना की है? तो ये हम सब लोग जानते हैं कि राजेंद्र यादव और उनकी धर्मपत्नी जो मन्नू भंडारी रही, इन्होंने सहलेखन में इस उपन्यास को रचा है। और 1963 में इस उपन्यास में अमर, रंजना और अमला इन तीनों के प्रेम का चित्रण इसमें किया गया है। हो सकता है आपको इस तरीके से प्रश्न कई बार पूछा जाए कि अमर, रंजना और अमला ये जो किस उपन्यास के प्रमुख पात्र हैं, तो आपको सिंपली याद रख लेना है, ये रहेगा आपका एक इंच मुस्कान। नेक्स्ट आता है यहाँ पर देखिए, निम्नलिखित में से कौन से हिंदी लेखक मॉरिशस से हैं? तो उपन्यासकारों में आपको यहाँ पर ध्यान रख लेना है कि जो आपके जितने भी नाम यहाँ पर रखे गए थे ये सारे के सारे क्या हैं, मॉरिशस से ही हैं। जैसे अभिमन्यु अनंत जो है प्रथम विदेशी हिंदी लेखक हैं जो अपने देश के संबंध में हिंदी भाषा में उपन्यास लिखते हैं। इन्हें मॉरिशस का प्रेमचंद भी कहा जाता है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है देखिए आपका जो अभिमन्यु अनंत है और इनका जो प्रसिद्ध उपन्यास है वो है लाल पसीना, उसको भी आप याद रखिए। रामदेव धुरंधर जो है देखना वो भी बहुत ही महत्वपूर्ण उपन्यासकार हैं मॉरिशस के, उनको भी आपने ज़रूर याद रखना है। तो ये थे आज के 25 क्वेश्चंस। आई होप कि आप सब लोगों ने इस प्रश्नोत्तरी को ज़रूर इंजॉय किया होगा और उपन्यासों से रिलेटेड बहुत सारे प्रश्न आपके और भी हैं जो बन सकते हैं और मैंने तो बस मुख्य मुख्य प्रश्न आपको रखे हैं और आपको एक आइडिया देने की कोशिश यहाँ पर की है कि आप जो है बिल्कुल इस तरीके से आप इन प्रश्नों को ज़रूर देखें कि कैसे प्रश्न बनते हैं, है ना। तो अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए क्योंकि आपके लिए बेहतर कंटेंट लाते रहते हैं।